नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हैं Disha Technical YouTube चैनल। दोस्तों, आज का ये वीडियो है UP Scholarship के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर आप UP Scholarship का फॉर्म अभी तक आवेदन नहीं किया है तो आपको बता दें UP Scholarship का लास्ट डेट आने वाला है, तो आप UP Scholarship का फॉर्म ऑनलाइन आवेदन कर दे। तो आप आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे, UP Scholarship का लास्ट डेट क्या है और भी जानकारी देंगे कि जैसे अगर आपने ऑनलाइन आवेदन कर दिया है तो आपका पैसा कब तक आपके खाते में ट्रांसफ़र किया जाएगा। तो सब कुछ हम सही तरीके से बताएंगे इस वीडियो में, क्योंकि मैं यहाँ पर नोटिस के माध्यम से बताऊंगा कि यहाँ पर जो नोटिस दिया गया है, जो यहाँ पर आदेश दिए गए हैं, तो उसी आदेश के बारे में बताऊंगा, आपको दिखाऊंगा किस तरह से आपको क्या करना है, कैसे आपको कब मिलेगा आपका स्कॉलरशिप मिलेगा और लास्ट डेट इसका क्या है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलते हैं पहले इस, इसके नोटिस बोर्ड में। यहाँ पर देखिए लेटेस्ट न्यूज़ का एक कॉलम है यहाँ पर, तो इसके कॉलम को यहाँ पर जो नोटिस दिए गए हैं यहाँ पर दोस्तों, हम इसको डाउनलोड यहाँ इसको डाउनलोड करेंगे और आपको बताएंगे बारी बारी से आपका क्या चीज़ कैसे है। तो हम इसको ओपन कर लेते हैं। फिलहाल हमारे पास पहले से हमने इसको डाउनलोड कर रखा था, चाहे तो हम उसको ओपन कर सकते हैं, लेकिन आपके सामने ओपन करते हैं इसे। देखिए टाइम टेबल दिया गया है कक्षा नौ दस का। अगर आपने कक्षा नौ दस के अगर आप कक्षा नौ दस के छात्र हैं तो आपको बता दें कक्षा नौ दस का स्कॉलरशिप का लास्ट डेट जो है, इसको हम स्क्रॉल करते हैं ऊपर ले जाते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों देख दिया है यहाँ कक्षा नौ दस के छात्र छात्री छात्राओं हेतु ऑनलाइन आवेदन और अन्य प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन छात्रों द्वारा ऑनलाइन आवेदन 15 सितंबर से स्टार्ट हुआ था, जो इसका लास्ट डेट है 8 दिसंबर 2023 तक है। अगर आप कक्षा नौ दस के छात्र छात्र हैं तो आपको 8 दिसंबर तक हर हाल में ऑनलाइन आवेदन कर देना है, जिसके बाद अगर आप कोशिश करेंगे तो आपका ऑनलाइन आवेदन नहीं होगा। तो अब बात करते हैं इनके पैसे के बारे में। अगर आपने ऑनलाइन आवेदन कर दिया है तो आपके खाते में आपका पैसा कब ट्रांसफ़र किया जाएगा, तो हम इसको ऊपर करते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या क्या है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो कॉलम बने हैं यहाँ पर हर एक जानकारी दी गई है किस डेट में क्या चीज़ किया जाएगा। तो हम इसको ऊपर करते हैं, यहाँ पर देखते हैं। यहाँ पर देखिए कॉलम नंबर, कॉलम नंबर 16 में दिया है धनराशि का अंतरण। तो आपको बता दें कक्षा नौ दस के छात्र हैं तो आपको 1 मार्च 2024 तक यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं, 1 मार्च 2024 तक आपके खाते में पैसा ट्रांसफ़र किया कर दिया जाएगा। अगर आपका स्कॉलरशिप का फॉर्म गलत नहीं है, यानी आपके स्कॉलरशिप फॉर्म में कोई गलती नहीं है, तो आपको इस 1 मार्च 2024 तक आपकी छात्रवृत्ति आपके खाते में ट्रांसफ़र कर दी। अब चलते हैं दूसरे पोस्ट मैट्रिक वालों के लिए। पोस्ट मैट्रिक यानी कक्षा ग्यारह बारह बी ए बी एस सी के लिए उन लोगों का ऑनलाइन आवेदन कब तक है, उनका लास्ट डेट क्या है, तो इसको हम करते हैं बैक। फिर चलते हैं गूगल क्रोम में UP Scholarship की वेबसाइट पर। UP Scholarship की वेबसाइट पर यहाँ पर देखिए अब दूसरे नोटिस हम डाउनलोड करते हैं। यहाँ पर post matric scholarship time table for S C and S T category, तो यहाँ पर दूसरा S C and S T category का ऑप्शन है, इसको हम क्लिक करते हैं, इसको डाउनलोड करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं नोटिस, नोटिस डाउनलोड हो गया। नोटिस डाउनलोड होने के बाद हम पहले चलते हैं लास्ट डेट के बारे में। अगर आप एस सी एस टी के हैं, कैटेगरी के हैं, तो आपको बता दें आपके आपके द्वारा जो ऑनलाइन आवेदन है कक्षा ग्यारह बारह बी ए बी एस सी जो भी है, तो पोस्ट मैट्रिक वालों के लिए इनका ऑनलाइन आवेदन जो है इकतीस दिसंबर 2023 तक है। यानी अगर आपने अभी तक ऑनलाइन आवेदन नहीं किया है तो आप 31 दिसंबर 2023 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब बात करते हैं अगर आपने ऑनलाइन आवेदन कर दिया है तो आपका पैसा कब तक आपके खाते में ट्रांसफ़र होगा। तो यहाँ पर इसको ऊपर करते हैं, देख सकते हैं बारी बारी से आप देख सकते हैं हर कॉलम में दिया गया है कि धनराशि का अंतरण पंद्रह मार्च। तो यहाँ पर देखिए धनराशि का अंतरण जो हम बताना चाह रहे हैं कि आपके खाते में पैसा कब ट्रांसफ़र होगा, यानी कि स्कॉलरशिप का आवेदन अगर आपने स्कॉलरशिप कर दिया है, ऑनलाइन आवेदन कर दिया, तो आपका अगर सब कुछ सही होगा उसमें तो आपको जो है पंद्रह मार्च 2024 तक आपका स्कॉलरशिप आपके खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से डाटा के आधार पर सही डाटा वाले छात्रों को पी एफ एम एस प्रणाली के माध्यम से से छात्र छात्राओं के आधार सीडेड, यानी कि जिस जिस खाते में आधार लगा उसी में आपका पैसा सीधा ट्रांसफ़र किया जाएगा। यहाँ पर निर्देश दिया गया है, यहाँ पर देखिए इसका डेट दिया गया है पंद्रह मार्च 2024। तो इस तरह से देख सकते हैं आपका लास्ट, आपका जो लास्ट डेट है इसका इकतीस दिसंबर है। आपके खाते में जो पैसा आएगा स्कॉलरशिप का वो पंद्रह मार्च 2024 तक हर हाल में आ जाएगा। अब चलते हैं दूसरे कैटेगरी के छात्रों के लिए कि छात्र छात्र डाउनलोड करते हैं। यहाँ पर देखिए post matric scholarship time table for OBC general के लिए, माइनॉरिटी कैटेगरी के लिए यहाँ इसको ओपन करते हैं। फिलहाल हम डाउनलोड हो रहा है दोस्तों, डाउनलोड हो जाए उसके बाद हम ओपन करते हैं। यहाँ पर देखिए डाउनलोड हो गया नोटिस, और नोटिस डाउनलोड हो गया, इसको ऊपर करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं। और अगर आप देखना चाहते हैं कि स्टेटस चेक करना चाहते हैं कि आपके स्टेटस में सब कुछ सही चाहते हैं कि आपके स्टेटस में सब कुछ सही दिखाई दे रहा है कैसे, तो आप तब भी आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके लिए वीडियो बना दूंगा कि स्टेटस किस तरह से कैसे देखते हैं, कैसे जानें कि आपके स्कॉलरशिप फॉर्म में सब कुछ सही है कि गलत है। बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।